गुड मॉर्निंग बच्चों, M K classes YouTube channel में आपका स्वागत है। जो भी मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आज मैं आप लोगों को क्लास ट्वेल्व हिस्ट्री जो ऑब्जेक्टिव पेपर है उसका पूरा सोल्यूशन बताने वाला हूँ, ठीक है। आपको याद भी हो जाएगा तुरंत ही, ठीक है। तो ये सब सब्जेक्ट में लिखा हुआ है हिस्ट्री पेपर, ठीक है। समय है आपका एक घंटा तीस मिनट, पूर्णांक है चालीस, ठीक है। ये सामान्य निर्देश दिया हुआ है जो करना है, ठीक है। तो इसके बाद मैं पहला क्वेश्चन में आता हूँ कि 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज किसने की थी? ऑप्शन ए है राखाल दास बनर्जी, बी है रंगनाथ राव, सी नंबर है दयाराम साहनी, डी नंबर में है माधो वत्स, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि मोहनजोदड़ो का खोज किसने किया था, ये ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा आपका ऑप्शन ए नंबर, ठीक है। कौन होगा? राखाल दास बनर्जी, ठीक है। याद भी कर लीजिए मेरे साथ साथ, ठीक है। तो राखाल दास बनर्जी ने किसका खोज किया था? मोहनजोदड़ो का, ठीक है। कब किया था? 1922 में, ठीक है। इसका दो तीन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसमें एक क्वेश्चन ये फाइनल में आपका कंफर्म आएगा, ठीक है। अब प्रश्न नंबर आते हैं हम लोग दो नंबर में, ठीक है, कि इंडिका की रचना किसने की थी? ए नंबर है कौटिल्य, बी नंबर है मेगास्थनीज, सी नंबर है अलबरूनी, डी नंबर है इस्तांग, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं जो इंडिका की रचना है वो किसने किया था? मेगास्थनीज ने, ठीक है। क्या होगा इसका आंसर? मेगास्थनीज ने, ठीक है। ये इस तरह क्वेश्चन पूछ सकता है कि मेगास्थनीज ने किसकी रचना की थी, आंसर में क्या होगा? इंडिका होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन कभी कभी घुमा कर भी देता है, ठीक है, तो आपको डरना नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अभी हम लोग थर्ड में आते हैं। ये देखिए कि पुराणों की संख्या कितनी है, तो हम लोग जानते हैं कि पुराणों की संख्या कितनी होती है? अठारह, यानी आपका जो ऑप्शन होगा ये आपका हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। कौन सा ऑप्शन होगा आपका? बी नंबर, ठीक है। पुराणों की संख्या कितनी है? पुराणों की संख्या अठारह होती है। कितनी होती है? अठारह होती है, ठीक है, याद रह जाएगा। अब आते हैं हम लोग चार नंबर क्वेश्चन में, ठीक है। चार नंबर प्रश्न दिया हुआ हम लोग का कि सुलह ए कुल की नीति का प्रतिपादन किसने किया? सुलह ए कुल की नीति का प्रतिपादन किसने किया, ठीक है। एक नंबर में Humayun, B number Akbar, C number Jahangir, D number Aurangzeb, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या होगा? बी नंबर, ठीक है, अकबर। इसका आंसर क्या होगा? अकबर होगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग पांच नंबर में, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग पांच नंबर में कि इब्न बतूता ने अपनी यात्रा का विवरण किस भाषा में लिखा था? एक नंबर है फारसी, बी नंबर है उर्दू, सी नंबर अंग्रेजी, डी नंबर है अरबी, ठीक है। तो इब्न बतूता कौन से भाषा में थे? ये होगा अरबी भाषा। क्या होगा? अरबी, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, दामिन ए कोह क्या था? छह नंबर दिया है दामिन ए कोह क्या था। ये हम लोग के लिए एक नया शब्द है, तो हम लोग जानते हैं ये दामिन ओ के ये क्या है? भूभाग है, मतलब जमीन का ही एक टुकड़ा है, ठीक है। दामिन ए कोह को हम लोग जमीन का एक भाग या टुकड़ा कह सकते हैं, ठीक है, याद रह जाएगा।
नेक्स्ट है हम लोग का रामानंद के शिष्य कौन थे? ठीक है, तो रैदास भी थे, कबीर भी थे, धन्ना एवं पीपा भी थे। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी नंबर, इनमें से सभी, इनमें से क्या होगा? सभी हो जाएगा, ठीक है। हम लोग आते हैं आठ नंबर क्वेश्चन में, उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? हम लोग जानते हैं कि 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी का जन्मदिन है, उसी ने ही उन्नीस सौ उनतालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। सी नंबर क्या होगा? सुभाष चंद्र बोस। क्या होगा? सुभाष चंद्र बोस। तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, ठीक है। ये नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने, याद रहेगा। उनका जन्मदिन कब है? तेईस जनवरी, ठीक है। तो इसमें क्वेश्चन था कि उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने किया था? क्या होगा आंसर इसका? Subhash Chandra Bose, option number C, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, नेक्स्ट आते हैं हम लोग, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? ठीक है, तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। कब हुआ था? उन्नीस सौ उन्नीस को। कहाँ हुआ था? पंजाब के अमृतसर के जलियांवाला बाग में, ठीक है। वहां पे एक सभा, मतलब एक जनसमूह का आयोजन किया गया था, ठीक है। उसमें ये उन्नीस सौ उनतालीस में जलियांवाला बाग का जो हत्याकांड ये हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग यहाँ पे प्रश्न नंबर दस में कि संदाल संताल विद्रोह का नेता कौन थे, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर, कौन थे? सिद्धू कानू। कौन थे? सिद्धू कानू। ये दो भाई थे, ठीक है। इन्होंने संताल विद्रोह मतलब शुरू किया था, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग अभी, भगवान बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? तो हम लोग जानते हैं जो भगवान बुद्ध है उनका बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। क्या था उसका बचपन का नाम? सिद्धार्थ, ठीक है। फिर आते हैं बारह नंबर क्वेश्चन में कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था, ठीक है। बंगाल का विभाजन कब हुआ था? ये हो जाएगा आपका उन्नीस सौ पाँच में। कब होगा बंगाल का विभाजन? उन्नीस सौ पाँच में, ठीक है। याद भी कर लीजिए एक ही बार में, ठीक है, क्योंकि एग्जाम अभी आपका बहुत ही नज़दीक है, तो जो भी हमें कराऊंगा वहीं से आएगा, ठीक है। तो आप लोग ध्यान से वीडियो को देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, ताकि ये वीडियो सभी के पास पहुंच जाए, ठीक है। क्योंकि ये क्लास ट्वेल्व हिस्ट्री के बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। फिर प्रश्न नंबर आते हैं हम लोग तेरह में, मुस्लिम लीग द्वारा मुक्ति दिवस कब मनाया गया? तो इसका ऑप्शन होगा डी नंबर, कब होगा? बाईस, बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को। कब होगा? बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस को, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, किसका जन्म तलवंडी में हुआ था? तो ये भी उसका, इसका आंसर होगा गुरु नानक। इसमें नानक दिया हुआ है, क्या होगा? गुरु नानक। गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तलवंडी नामक स्थान में। कहाँ हुआ था? तलवंडी नामक स्थान में, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग पंद्रह नंबर क्वेश्चन में कि विजयनगर की यात्रा विवरण निम्न, निम्न में से किसने किया था, ठीक है। ये होगा निकोली कॉन्टी ने। किसने किया था? ऑप्शन नंबर सी होगा निकोली कॉन्टी, याद रहेगा। निकोली कॉन्टी यानी विजयनगर साम्राज्य का यात्रा के बारे में लिखा था, ठीक है। कौन होगा? निकोली कॉन्टी, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग सोलह नंबर क्वेश्चन में असहयोग आंदोलन की शुरुआत किसने की, ठीक है? असहयोग से हम लोग को पता चलता है कि सहयोग ना करना, तो ये किसका होगा? ये होगा option number A Mahatma Gandhi. किसका होगा? महात्मा गांधी। नेक्स्ट आते हैं हम लोग सोलह नंबर सत्रह नंबर क्वेश्चन में कि महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला था। जो भी बच्चे महाभारत देखे हैं टीवी सीरियल में उनको पता है कि महाभारत का युद्ध कितना दिन चला था, अठारह दिन। कितना दिन याद रहेगा? अठारह दिन। ये हुआ था कौरव और पांडवों के बीच में, ठीक है। धर्म और अधर्म का ये जो युद्ध हुआ था इसी को महाभारत के युद्ध युद्ध कहा जाता है। ये कितना दिन चला था? ऑप्शन नंबर सी होगा आपका अठारह दिन। याद रहेगा, कितना दिन रहेगा? अठारह दिन, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग कि किस मुगल शासक ने हिंदुओं पर से जजिया कर हटाया, ठीक है। ये होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। क्या होगा? ये आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। क्या होगा ये? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, अकबर। क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। ये क्या होगा आपका? अकबर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि बीजक में, नेक्स्ट आएगा आपका कि बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है। ये जो बीजक है ये किसका उपदेश संग्रहित है? ये होगा अकबर का, ठीक है। किसका होगा ये? अकबर नहीं, ये सॉरी सॉरी आपका होगा कबीर का, ठीक है। किसका होगा ये? कबीर का। बीजक में किसका था? ये हो जाएगा आपका कबीर, ठीक है। तो ध्यान दीजिए थोड़ा आराम से, ठीक है। बीस नंबर क्वेश्चन है आपका कि बुलंद दरवाजा कहाँ है? ये हो जाएगा आपका ऑप्शन ए नंबर, ठीक है, फतेहपुर सिकरी। कहाँ होगा? फतेहपुर सिकरी। बुलंद दरवाजा भारत में कहाँ है? क्या होगा ऑप्शन इसका? फतेहपुर सिकरी, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग इक्कीस नंबर क्वेश्चन में कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कांग्रेस का स्थापना हुआ था अठारह में, ठीक है। कौन किया था? ए ओ ह्यूम के द्वारा। किसके द्वारा? ए ओ ह्यूम के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग 22 नंबर में कि संताल विद्रोह कब शुरू हुआ, ठीक है। ये आपका हो जाएगा 1855। कब होगा इसका? 1855, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग तेईस नंबर में कि भारत आने वाला प्रथम पुर्तगाली कौन था, ठीक है। ये हो जाएगा आपका वास्को डी गामा। कौन होगा इसका? वास्को डी गामा। कब आया था? चौदह सौ अंठानबे में। कहाँ आया था? कोलकाता के जो कलिकट बंदरगाह है वहां पहुंचा था। एक्चुअली वो भारत का खोज नहीं किया था, ठीक है, वो भारत आए थे। नेक्स्ट आते हैं हम लोग चौबीस नंबर क्वेश्चन में, ठीक है, कि हड़प्पा किस युग की सभ्यता है? हड़प्पा किस युग की सभ्यता है, ठीक है। ये हो जाएगा आपका कांस्य युग। क्या होगा आपका ये? ये हो जाएगा आपका कांस्य युग, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग पच्चीस नंबर क्वेश्चन में, ठीक है, कि मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई?
ये क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना किस वर्ष हुई, ठीक है? ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी 1906 ये आपका होगा उन्नीस सौ छह, ठीक है? क्वेश्चन नंबर अभी 26 में आते हैं कि पाकिस्तान शब्द किसने दिया था? ये जो पाकिस्तान है, ये उन्नीस को 14 अगस्त उन्नीस को भारत से अलग होकर एक नया देश पाकिस्तान बना था, ठीक है? इसका जो शब्द है सबसे पहले किसने दिया था? ये हो जाएगा चौधरी रहमत अली। किसने दिया था? चौधरी रहमत अली ने, ठीक है? याद रहेगा आपका। तो प्रश्न नंबर अभी सत्ताईस में आते हैं कि भारत का प्रथम मुगल कौन था? भारत का प्रथम मुगल शासक कौन था, ठीक है? तो हम लोग जानते हैं प्रथम मुगल शासक कौन था? बाबर। कौन था? बाबर, ठीक है? इसका एक ट्रिक भी है, ये आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगा, ठीक है? नेक्स्ट आता अट्ठाईस नंबर, गुप्त राजवंश के किस शासक को भारत का नेपोलियन कहा जाता है? ये ऑप्शन होगा एक नंबर, समुद्रगुप्त। क्या होगा ऑप्शन ये? समुद्रगुप्त हो जाएगा, ठीक है? नेक्स्ट हम लोग आते हैं उनतीस नंबर में, ठीक है? अमुक्त मालदीय नामक ग्रंथ के लेखक कौन है, ठीक है? इसका ऑप्शन हो जाएगा कृष्णदेव राय। कौन होगा? कृष्णदेव राय, ठीक है? क्वेश्चन नंबर अभी तीस में आते हैं कि सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थल मृतकों का टीला कहा जाता है, ठीक है? ये हो जाएगा आपका मोहनजोदड़ो। क्या होगा? मोहनजोदड़ो, ठीक है? नेक्स्ट आते हैं हम लोग इकतीस नंबर, पियदस्सी किस शासक को कहा जाता है? पियदस्सी किस शासक को कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा अशोक को। किसको? सम्राट अशोक को, ठीक है? नेक्स्ट आते हैं हम लोग बत्तीस नंबर क्वेश्चन में लेके अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? ये जो अर्थशास्त्र नामक किताब है जिसको हम लोग अभी पढ़ाई करते हैं, ठीक है, क्लास ट्वेल्व में, टेन में, नाइन, एट, ठीक है। तो इसका जो लेखक है सबसे पहले कौन थे? कौटिल्य। याद रहेगा कौन थे? कौटिल्य, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग तैंतीस नंबर क्वेश्चन में, अकबरनामा के रचनाकार कौन है, ठीक है? ये होगा अबुल फैजल। कौन होगा आपका? अबुल फैजल, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं आपके दक्कन दंगा आयोग कब नियुक्त किया गया, ठीक है? ये होगा आपका 1875। क्या होगा इसका? 1875, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? ये हुआ था आपका लंदन में। कहाँ हुआ था? लंदन में, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग फोर्ट विलियम की स्थापना कहाँ किया गया था? ये हुआ था आपका Calcutta, option number B. B में टिक कीजिए, ठीक है, या इसको जो भी है कॉपी में लिख लीजिए, याद कर लीजिए, यहाँ से कुछ क्वेश्चन फाइनल में आने वाला है, ठीक है। सोलह महाजनपद में, सोलह महाजनपद में सबसे शक्तिशाली महाजनपद, ठीक है, ये कौन था? मगध। कौन सा जनपद होगा? मगध जनपद, ठीक है। सोलह जनपद में सबसे शक्तिशाली जनपद कौन था? मगध जनपद, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग अड़तीस नंबर क्वेश्चन में, अठारह की क्रांति कब शुरू हुआ था, ठीक है? ये हुआ था 10 मई को, ठीक है, 10 मई अठारह को ये गोरखपुर से शुरू हुआ था, ठीक है। ये सैनिकों ने शुरू किया था, इसको बोलते हैं सैनिक विद्रोह या सिपाही विद्रोह, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी कब वापस आए?
ये होगा आपका 1915 ये क्या होगा आपका 1915 हो जाएगा, ठीक है? नेक्स्ट आते हैं हम लोग, चलो दिल्ली का नारा किसने दिया है, ठीक है? चलो दिल्ली का नारा किसने दिया है? ये हो जाएगा आपका सुभाष चंद्र बोस, जिसका कल जन्मदिन था, तेईस जनवरी को, ठीक है? तो होप ये जो वीडियो है आपको बहुत अच्छा लगे, लगा होगा, ठीक है? ये आपके लिए हेल्पफुल भी है। तो जो मेरा चैनल है, ठीक है? M K CLASSES, ठीक है? उसको आप सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है? ताकि इस तरह का वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। आपका एग्जाम से रिलेटेड जो भी कुछ क्वेरी रहेगा मैं उसको सॉल्व कर दूंगा, ठीक है? जो भी मेरे चैनल में, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए। Thank you, best of luck for your examination.